उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में एक अनुसूचित जनजाति से ताल्लुक रखने वाली विधवा महिला का दूसरे समुदाय के एक शख्स द्वारा शारीरिक शोषण किए जाने का मामला सामने आया है। महिला का आरोप है कि मुस्लिम बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले आरोपी ने उसका शारीरिक शोषण करने के दौरान उसकी आपत्तिजनक फोटो भी किसी तरह से ले ली और अब आरोपी शादी करने के लिए उस पर धर्म बदलकर इस्लाम धर्म कबूल करने का दबाव बना रहा है। इनकार करने पर आपत्तिजनक फोटो सोशल मीडिया पर वायरल करने के साथ साथ आरोपी ने उसकी जमकर पिटाई भी की।
ये सीबू इसका नाम है सर। झोला छाप डॉक्टर है, कोई डिग्री विग्री है नहीं, घर घर ऐसे दवा देता है। छोटा बच्चा है हमारा, उसी की दवाई के लिए हमने इसको बुलाया था। अब पता नहीं कैसे इसने हमारे फ़ोटो खींच लिए, वो फ़ोटो इसके मोबाइल में गंदे संदे हैं। उसी फ़ोटो द्वारा हमको ब्लैकमेल करता रहा। आज पाँच महीने पहले नाजायज़ संबंध भी हमसे बना चुका है। फिर हमारे फ़ोटो इसने इंटरनेट पे इसने वायरल कर दिए। सब हमारी पूरी दुनिया हमारी बेइज्जती करवा के फिर हमने इसका ब्लॉक में नंबर डाल दिया। हमने बात नहीं की इससे चार पाँच महीने। फिर हम अपनी मम्मी के यहाँ आए। इसको पता लगा कि अपनी मम्मी के यहाँ आ चुकी है। तो इस हमारे घर में आके आठ बजे सुबह इसने हमको धमकाया कि हमसे शादी करो। तो हमने इससे कहा कि हम शादी आपसे कैसे कर सकते हैं, आप मोहम्मडन हो, हम हिंदू हैं। तो इसने कहा कि आप धर्म परिवर्तन करो। और न जब हमने मना किया तो सर हमको मारा तमंचे की बेटी बेटी से। अब बहुत मारा, सर फोड़ दिया, गर्दन पे लात रख दी, अंगूठा तोड़ दिया। अब के नहीं मानोगे तो तुमको जान से मार देंगे। अब यही कहने लगा कि हमसे शादी करो और नहीं शादी करोगे तो जान से मार देंगे, हमसे धर्म परिवर्तन करो।
बता दें कि पिहानी कोतवाली पुलिस के पहरे में खड़े आरोपी का नाम मोहम्मद सीब है, जो पिहानी थाने के राबा गांव का रहने वाला है। पुलिस ने इसे एक अनुसूचित जनजाति की महिला का शारीरिक शोषण करने, उसके साथ मारपीट करने और शादी करने के लिए धर्म बदलकर इस्लाम धर्म स्वीकार करने का दबाव बनाने के मामले में गिरफ्तार किया है।
ये टड़ियावां थाना क्षेत्र की रहने वाली है, एक महिला है, उम्र करीब उनकी 35 वर्ष है। ये अपने मायके पिहानी थाना क्षेत्र में गई थी। वहाँ पे इनका कहना है कि गांव का ही एक युवक जो दूसरे समुदाय का है, इनके घर में घुस के जबरन इन पे शादी का दबाव बनाने लगा और धर्म परिवर्तन का भी दबाव बना। विरोध करने पे इनके साथ जो है मारपीट गाली गलौज किया। इस पे अभियोग पंजीकृत करके अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया है, जेल भेजा जा रहा है। अन्य आवश्यक।
फिलहाल महिला की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धर्म परिवर्तन करने का दबाव बनाने का मामला दर्ज कर आरोपी को हिरासत में लिया है। पुलिस पूरे मामले की गहराई से जांच करके आरोपी को जेल भेजने की कार्रवाई में जुटी हुई है। Punjab Kesari टीवी के लिए हरदोई से मनोज तिवारी की रिपोर्ट।